नमस्कार, मैं प्रिया। आज है बारह जनवरी। चलिए जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। Maharashtra Metro Rail Corporation ने Technician पदों के लिए मांगे आवेदन। महाराष्ट्र रेल कॉरपोरेशन में Technician के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों के लिए आवेदन करने की आखिरी तारीख इक्कीस जनवरी निर्धारित की गई है। जिन पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं उसमें नॉन सुपरवाइजरी ऑपरेशंस और maintenance Pune metro rail project के लिए रेगुलर बेसिस के आधार पर भर्ती के लिए है। इनमें Technician (Electrical) के तेईस पद, technician fitter, technician electronics, technician refrigeration के पद शामिल है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इच्छुक और योग्य उम्मीदवार के पास इन पदों पर आवेदन के लिए उम्मीदवार के पास एस एस सी पास और I T I, N C V T और एस सी वी टी की मान्यता प्राप्त संस्थान इलेक्ट्रिकल फिटर, मेसन आदि का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। बिहार के हर जिले में I T I भवन में खोला जाएगा मेगा स्किल सेंटर। बिहार में युवाओं को रोजगार प्रशिक्षण देने के लिए राज्य सरकार जल्द ही जिलों में मेगा स्किल सेंटर खोलने जा रही है। मुख्यमंत्री सात निश्चय पार्ट दो के जरिए राज्य सरकार ने आत्मनिर्भर बिहार बनाने का संकल्प अब ले लिया है, जिसके परिणाम स्वरूप यह सेंटर हर जिले के सरकारी I T I में खोलने की योजना बनाई जा रही है। इन सेंटर को निजी एजेंसियों को सौंप दिया जाएगा, जिसके बाद इनका संचालन निजी एजेंसियां ही करेगी, जिस पर श्रम संसाधन विभाग अपनी नजर बनाकर रखने वाला है, जिससे राज्य के युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार के लिए दक्ष बनाया जा सकेगा। sitamarhi के बघी मठ में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। डुमरा ब्लॉक के रंजीतपुर में स्थित बघी धाम एक प्रमुख दर्शनीय स्थल है। एक सौ आठ कमरों से युक्त इस मठ में चौबीस घंटा कीर्तन और सीता राम नाम जाप होता रहता है। इस मठ परिसर में ही बाबा धनेश्वर नाथ महादेव का एक सुंदर और भव्य मंदिर भी है और यहाँ प्रसिद्ध संत बघी बाबा तपस्वी नारायण दास जी महाराज की समाधि स्थल भी है। आपको बता दें, इस मठ पर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar भी आ चुके हैं। बिहार में कोरोना के मिले दो सौ से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर दो सौ तेरह मामले सामने आए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख छप्पन हजार नौ सौ इक्यानवे पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में एक सौ सात नए मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही saran में बीस तो वहीं दरभंगा में छह मामले सामने आए हैं। बिहार में ऑनलाइन म्यूटेशन का है बुरा हाल। बिहार में डिजिटलीकरण को बढ़ावा देने का काम किया जा रहा है। बिहार में ऑनलाइन व्यवस्था करने के बावजूद म्यूटेशन के लिए याचिकाओं की संख्या हालांकि बढ़ गई है, मगर समय पर निष्पादन अभी भी मुश्किल में नजर आ रहा है। आलम यह है कि पांच प्रतिशत याचिकाएं भी समय पर निष्पादित नहीं हो पा रही हैं। इसकी उपलब्धि का प्रतिशत दो अंक में हासिल करने वाले अंचलों की संख्या गिनी चुनी बताई जा रही है। आपको बता दें, वर्तमान समय में दाखिल खारिज के आवेदन में केवल तीन दशमलव चार छह प्रतिशत का ही निष्पादन समय पर हो सका है। यह स्थिति दिसंबर तक की बताई गई है, जिसका खुलासा विभाग की समीक्षा में हुआ है।
बिहार में आज से तापमान में गिरावट की जताई गई संभावना। बिहार में मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदलने के अनुमान लगाए गए हैं। वर्तमान समय में गर्मी का एहसास लोगों को हो रहा है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो आज से तापमान में गिरावट दर्ज की जा सकती है। बिहार में बीते दिन तक मौसम में गर्माहट का एहसास लोगों को काफी ज्यादा हो रहा था। I am D Patna की तरफ से जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार इस बेचैनी भरी गर्माहट से जल्द ही राहत मिलने वाली है। I am D Patna ने यह पूर्वानुमान जताया है कि मंगलवार से न्यूनतम तापमान में चार से पांच डिग्री सेल्सियस की गिरावट के आसार देखने को मिल सकते हैं। मंगलवार से ही उत्तरी पश्चिमी हवा का प्रभाव देखने को मिलने लगेगा, जिसकी रफ्तार अधिक रहने की उम्मीद जताई गई है। गांधी सेतु के पूर्वी लेन का स्टील सुपरस्ट्रक्चर निर्माण जल्द होगा शुरू। महात्मा गांधी सेतु के पूर्वी लेन को तोड़ने का काम जल्द ही शुरू होने वाला है। हालांकि इस काम की गति फिलहाल धीमी देखने को मिल रही है। दो महीने से इस दो महीने में इसका पंद्रह स्पैन के फुटपाथ को पूरी तरह से हटाने का काम कर दिया गया है। इनमें से पांच स्पैन को पूरी तरह तोड़ दिया गया है और उसमें पियर हेड को भी हटा दिया गया है। इसके साथ ही चार अन्य स्पैन को भी तोड़ने का काम तेजी से चल रहा है और रविवार तक पचास फीसदी से अधिक काम पूरा हो जाएगा। बाकी अन्य छत्तीस स्पैनों को भी चरणबद्ध तरीके से तोड़ने का काम जल्द ही शुरू होगा। बिना मास्क लगाए अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफर करना पड़ सकता है महंगा। देश भर में कोरोना का माहौल अभी भी जारी है। ऐसे में सरकार की तरफ से जारी किए गए गाइडलाइन का पालन भी सख्ती से करवाने के लिए प्रशासनिक अधिकारियों को निर्देश जारी कर दिया गया है। बिहार की राजधानी पटना में भी डी एम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने अभी हाल ही में अपना आदेश जारी किया है। साथ ही गोपनीय जांच करवाने के आदेश भी जारी कर दिए हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने अपने आदेश में यह भी साफ कर दिया है कि उन लोगों पर खास ध्यान दिया जाए जो खासकर की बस या फिर तीन पहिया वाहन से सफर करते हैं। ऐसे लोगों ने मास्क पहना है या नहीं, इस बात की जांच जरूर की जाए। इसको लेकर डी एम चंद्रशेखर सिंह ने आदेश भी जारी कर दिया है। लर्निंग लाइसेंस के लिए ऑफलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरे तरीके से हुई बंद। बिहार में लर्निंग लाइसेंस बनवाने के लिए अब तक आम नागरिकों के पास ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन मोड भी रहता था। हालांकि अब ऐसा नहीं होने वाला है। आम नागरिकों को हो रही परेशानियों को ध्यान में रखते हुए अब आवेदन भरने को पूरी तरह से ऑनलाइन कर दिया गया है। इतना ही नहीं, परिवहन विभाग ने अब लर्निंग लाइसेंस के लिए शुल्क जमा करने की व्यवस्था में भी बदलाव कर दिया है। इतना ही नहीं, अब स्लॉट बुक होते ही लर्निंग लाइसेंस के लिए सात सौ चालीस रुपए जमा करने पर जांच परीक्षा के लिए अपनी सुविधा के अनुसार डेट भी मिल रही है। हालांकि डेट मिलने के बाद आपको परिवहन कार्यालय जाकर ऑनलाइन परीक्षा देने के लिए जाना होगा।
पी जी डॉक्टरों की मांग मानी सरकार ने। पी जी डॉक्टर कुछ समय पहले मानदेय बढ़ाने की मांग को लेकर सड़कों पर उतरे थे, जिसके बाद अब सरकार ने उनकी मांग को मान लिया है, जिसके परिणाम स्वरूप विचारोपरांत राज्य के चिकित्सा डेंटल महाविद्यालय के पी जी में अध्ययनरत छात्रों के मानदेय को दिनांक एक एक दो हज़ार बीस से बढ़ा दिया गया है, जिसके तहत प्रथम वर्ष के पी जी छात्र को अड़सठ हजार पाँच सौ पैंतालीस, द्वितीय वर्ष के पी जी छात्र को पचहत्तर हजार तीन सौ निन्यानवे, तृतीय वर्ष के पी जी छात्र को बयासी हजार नौ सौ अड़तीस रुपए देने का फैसला लिया गया है, जिसके तहत बिहार सरकार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से आदेश जारी कर दिया गया है। इतना ही नहीं, स्वास्थ्य विभाग ने यह भी साफ किया है कि कर्तव्य से अनधिकृत अनुपस्थिति के मामले में प्रतिमाह छात्रवृत्ति की राशि से अनुपातिक कटौती करके ही राशि का भुगतान किया जाएगा।
ग्यारह से सोलह जनवरी तक बंद रहेगा Eco Park. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के माधोपुर महावीर वाटिका यानी कि Eco Park को ग्यारह से सोलह जनवरी तक बंद रखने का आदेश दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आगमन को लेकर ग्यारह जनवरी से सोलह जनवरी तक पार्क बंद रहेगा। ये जानकारी देते हुए रेंजर राजेश कुमार ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का संभावित आगमन है, लिहाजा पार्क में जिला के वरीय पदाधिकारी लगातार जायजा ले रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार तैयारियों को गति प्रदान करने के लिए छह दिन तक Eco Park को आम लोगों के लिए बंद रखा गया है। हालांकि पार्क के बंद रहने के दौरान वन विभाग के कर्मचारी पार्क का मेंटेनेंस का काम करते रहेंगे। वैक्सीनेशन के लिए पटना के निजी हॉस्पिटल को किया जा रहा है तैयार। कोरोना के वैक्सीनेशन का काम जल्द ही पूरे देश भर में शुरू हो रहा है। वहीं बिहार की बात करें तो बिहार में भी कोरोना वैक्सीन मुहैया करवाने की तैयारी शुरू हो गई है, जिसके तहत सोलह वैक्सीनेशन सेंटर फाइनल करने के बाद अब पच्चीस अन्य सेंटरों पर वैक्सीनेशन की तैयारी चल रही है। पटना में स्वास्थ्य विभाग जो तैयारी कर रहा है उसके मुताबिक जिले के पच्चीस निजी अस्पतालों की लिस्टिंग का काम किया जा रहा है। इसकी सूची मंगलवार को तैयार की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग की तैयारी है कि टीकाकरण का शुभारंभ होने के बाद सेंटर की संख्या बढ़ा दी जाए। अपनी मांगों को लेकर सोलह जनवरी से सड़कों पर उतरेंगे ऑटो और ट्रक चालक। All India Road Transport Workers Federation ने अपनी मांगों के समर्थन में विरोध करने का फैसला लिया है। इसको लेकर कैलेंडर भी जारी कर दिया गया है, जिसके परिणाम स्वरूप जमाल रोड स्थित एस I T O कार्यालय में हुई संगठन की बैठक में इस आशय का निर्णय लिया गया है, जिसकी अध्यक्षता मोहम्मद अनु ने साझा की है। संगठन की बैठक में वक्ताओं ने कहा है कि कोरोना के समय परिवहन पूरी तरह से बंद होने का असर अब तक बरकरार है, लोग प्रभावित हैं। बैठक में टैक्स माफ करने से लेकर फिटनेस पर लगे जुर्माने को माफ करने की मांग भी की गई है। मांगों के समर्थन में ही फेडरेशन के सदस्य पंद्रह, सोलह और सत्रह जनवरी को काला बिल्ला लगाकर विरोध करेंगे। इसके बाद संगठन तेईस, चौबीस और पच्चीस जनवरी को विरोध दिवस मनाएगा और छब्बीस जनवरी को किसान आंदोलन का समर्थन करेगा। पी एम स्वनिधि योजना के तहत पटना में की गई पचपन हजार वेंडरों की पहचान। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत बिहार के कुल मिलाकर एक सौ बयालीस नगर निकायों में वेंडर सर्वे का काम पूरा हो जाएगा, जिसके बाद पूरे राज्य में अब तक दो लाख अंठावन हजार पांच सौ तेरह वेंडरों को चिन्हित कर लिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार चिन्हित वेंडरों को लेकर अब तक एक लाख दो हजार चार सौ पचास वेंडर सर्वे के दायरे में आ गए हैं। सर्वे में आए वेंडरों के बीच पी एम स्वनिधि योजना का लाभ दिया जा रहा है। इसके लिए अब तक साठ हजार दो सौ छप्पन वेंडरों ने आवेदन दे दिए हैं। कुल सत्रह हजार आठ सौ इकसठ वेंडरों के आवेदन की स्वीकृति मिल गई है। इतना ही नहीं, अब तक लगभग आठ महीने में आठ हजार छह सौ चालीस वेंडरों के बीच दस दस हजार रुपए लोन की राशि भी दे दी गई है।
जदयू सांसद ललन सिंह ने राजद से विलय की कही बात। बिहार भाजपा प्रभारी भूपेंद्र यादव की तरफ से राजद को लेकर दिए गए बयान पर राजनीति शुरू हो गई है। इसको लेकर भूपेंद्र यादव ने कहा कि खरमास के बाद राजद टूट जाएगी और जिसके बाद जदयू ने अब दो कदम आगे बढ़ाते हुए अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत जदयू सांसद ललन सिंह ने एक बड़ा बयान जारी करते हुए कहा है कि भूपेंद्र यादव तो राजद में टूट की बात कम ही बोल रहे हैं, वो जिस दिन चाह लेंगे उस दिन राजद का विलय हो जाएगा। वहीं उनके इस बयान के बाद से सियासी पारा गर्म होने के आसार बढ़ गए हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, भूपेंद्र यादव ने कहा था कि खरमास के बाद तेजस्वी यादव के चाहने के बाद भी राजद उन्हें नहीं बचा सकेगी। Patna Civil Court में Anant Singh की पेशी के बाद तेरह जनवरी को होगी अगली सुनवाई। मोकामा के बाहुबली विधायक Anant Singh बीते दिन Patna Civil Court में पेश हुए थे। उनकी पेशी उनके पैतृक आवास से जुड़े एक मामले को लेकर करवाई गई थी। इसी कड़ी में बीते दिन Anant Singh समेत दो सिपाहियों की गवाही भी ए डी जे ब्रजेश कुमार के न्यायालय में दर्ज की गई थी। इस मामले में अगली सुनवाई अब तेरह जनवरी को होने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार Patna Civil Court के ए डी जे प्रदेश कुमार के कोर्ट में दो घंटे तक सुनवाई चली थी, जिसके बाद Anant Singh की जेल वापसी के दौरान कोर्ट परिसर में मौजूद उनके समर्थकों ने अभिवादन किया। Bihar Congress में फेरबदल की शुरू हुई तैयारी। Bihar Congress के नए प्रभारी भक्त चरण दास बीते दिन से राजधानी पटना के दौरे पर पहुंच चुके हैं। कांग्रेस के लगातार खराब प्रदर्शन को देखते हुए फेरबदल की तैयारी भी शुरू हो गई है। जानकारों की माने तो खराब प्रदर्शन के कारण पार्टी के अंदर गुटबाजी का माहौल देखने को मिल रहा है। इन्हीं अंदरूनी कलह को ध्यान में रखते हुए नए प्रभारी को संगठन ने इसे खत्म करने की प्राथमिकता पर रखने की बात कही है। नए प्रदेश प्रभारी की नियुक्ति के बाद ही माना जा रहा है कि प्रदेश संगठन में बदलाव होने वाला है। इसको लेकर भक्त चरण दास पटना का खाका तैयार करने वाले हैं। हालांकि उन्होंने पार्टी में टूट की बात से साफ इनकार किया है। ठाकुर श्यामनंदन सिंह को श्रद्धांजलि देने पहुंचे नीतीश। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बीते दिन बिहार शरीफ पहुंचे थे, जहां पहुंचकर उन्होंने गढ़ पर स्थित स्वर्गीय ठाकुर श्यामनंदन प्रसाद सिंह के श्राद्ध कर्म का हिस्सा हुए। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उनके आवास पहुंचकर दिवंगत नेता को श्रद्धांजलि भी दी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, स्वर्गीय ठाकुर श्यामनंदन प्रसाद सिंह जदयू के वरिष्ठ कार्यकर्ता के रूप में बरसों से काम करते आ रहे थे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से उनका काफी लगाव भी था, जिसके कारण ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उनके श्राद्ध कर्म में शामिल होने पहुंचे थे और उनकी तस्वीर पर श्राद्ध सुमन अर्पित करते देखे गए। राजद उपाध्यक्षों के साथ तेजस्वी ने की बैठक। तेजस्वी यादव पटना पहुंचते ही एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। बिहार में एन डी ए सरकार में जारी अस्थिरता को देखते हुए तेजस्वी ने तेजी से काम करना शुरू कर दिया है। बिहार की राजनीति को लेकर उन्होंने हाल ही में अपनी भविष्यवाणी भी की थी, जिसके तहत उन्होंने बताया था कि आने वाले महीनों में मध्यावधि चुनाव होने वाले हैं। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए बीते दिन दस सर्कुलर रोड स्थित पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास पर प्रदेश उपाध्यक्षों की बैठक आयोजित करवाई गई थी, जिसमें तेजस्वी यादव के अलावा कई उपाध्यक्ष भी मौजूद रहे। इस दौरान बैठक में आगामी रणनीति और धन्यवाद यात्रा को लेकर चर्चा हुई। बैठक में राजद अध्यक्ष जगदानंद सिंह के अलावा वृषण पटेल, भूदेव चौधरी, शोभा प्रसाद कुशवाहा, सुरेश पासवान और उदय नारायण चौधरी भी मुख्य रूप से मौजूद रहे।
कोरोना वैक्सीन के लिए मोबाइल नंबर से आधार कार्ड को जोड़ना है अनिवार्य। कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर केंद्र सरकार इन दिनों तैयारियों में जुटी हुई है। भारत सरकार ने पूरे देश में कोरोना वैक्सीन मुहैया करवाने की प्रक्रिया सोलह जनवरी से शुरू करवाने का फैसला लिया है। हालांकि वैक्सीनेशन के लिए कई अहम दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं, जिसके तहत अगर किसी व्यक्ति को कोरोना वैक्सीन चाहिए तो उसके लिए उसका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, तभी किसी को कोरोना वैक्सीन दी जाएगी। सभी राज्य सरकार अपने अपने राज्य के लोगों के आधार कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक करे ताकि टीकाकरण के लिए एस एम एस भेजने में आसानी हो सके। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से अहम मानी जाती है। छत्रपति शाहू जी को सत्रह सौ आठ में मराठा शासक का ताज आज ही के दिन पहनाया गया था। गोपीनाथ साहा की कोलकाता के पुलिस आयुक्त चार्ल्स ऑगस्टस टेगार्ट समझकर उन्नीस सौ चौबीस में आज ही के दिन गिरफ्तार किया गया था। उन्नीस सौ अड़तालीस में महात्मा गांधी ने अपना अंतिम भाषण आज ही के दिन दिया था और सांप्रदायिक हिंसा के विरुद्ध अनशन पर बैठने का फैसला लिया था। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बारह जनवरी उन्नीस सौ पचास में संयुक्त प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रखा गया था। स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन के मौके पर उन्नीस सौ चौरासी से हर साल आज ही के दिन राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई थी। दो हज़ार सात में आई आमिर खान की फिल्म रंग दे बसंती बाफ्टा के लिए नामांकित आज ही के दिन की गई थी। प्रियंका गांधी का जन्म उन्नीस सौ बहत्तर में आज ही के दिन दिल्ली में हुआ था। दो हज़ार पाँच में भारतीय सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता और खलनायक अमरीश पुरी ने आज ही के दिन दुनिया को अलविदा कहा था। ऋषभ पंत ने अपने नाम किया एक नया रिकॉर्ड। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार टेस्ट मैच की सीरीज का तीसरा मुकाबला खेला गया। ऋषभ पंत की अच्छी खासी पारी से इस बार मैदान में देखने को मिली। ऋषभ पंत ने अपनी इस पारी में कुल मिलाकर एक सौ अठारह गेंद खेले और बारह चौके और तीन छक्के लगाए, जिसके तहत वो चौथी पारी में शतक और संतानवे रनों से ज्यादा की पारी खेलने वाले पहले भारतीय विकेटकीपर बन गए हैं। यह ऐसा रिकॉर्ड है जो भारत के सफलतम विकेटकीपर महेंद्र सिंह धोनी भी नहीं बना पाए हैं। पंत ने चौथी पारी में अपना शतक इंग्लैंड के खिलाफ ओवल मैदान पर बनाया था। विराट और अनुष्का के घर आई खुशी। विराट और अनुष्का के घर नन्ही परी आई है, जिसकी जानकारी खुद विराट कोहली ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल से शेयर की है, जिसके तहत विराट ने लिखा है कि हम दोनों को यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि आज दोपहर हमारे यहाँ बेटी हुई है। हम आपके प्यार और मंगल कामनाओं के लिए दिल से आभारी हैं। अनुष्का और हमारी बेटी दोनों बिल्कुल ठीक है और हमारा यह सौभाग्य है कि हमें इस जिंदगी का यह चैप्टर अनुभव करने को मिला है। हम जानते हैं कि आप इस जरूर समझेंगे कि इस समय हम सबको थोड़ी प्राइवेसी चाहिए। प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर फेसबुक और व्हाट्सएप पर रोक लगाने की उठी मांग। प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर व्हाट्सएप की परेशानी बढ़ती जा रही है। खुदरा कारोबारियों के संगठन कैट ने सरकार से व्हाट्सएप और उसकी मूल कंपनी फेसबुक के ऊपर रोक लगाने की रविवार को मांग की है। संगठन ने सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद को पत्र लिखकर यह मांग की है। Confederation of All India Traders ने व्हाट्सएप की नई निजता नीति पर चिंता जाहिर करते हुए कहा है कि उसे व्हाट्सएप पर लागू करने से रोका जाना चाहिए या फिर उस पर पूरी तरह से रोक लगा दी जानी चाहिए।
ये जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव ग्यारह जनवरी को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम अड़तालीस हजार चार सौ पचास रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचास हजार चार सौ पचास रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो तिरसठ हजार नौ सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत छियासी दशमलव सात छह रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल उनासी दशमलव एक शून्य रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है श्वेता रॉय, प्रदीप मंडान यादव, उजाला चौधरी, शुभम कुमार सिंह, शंभू शर्मा, राजेश कुमार, सतीश यादव, सूरज कुमार, रंजन कुमार यादव ऑफिशियल, पप्पू कुमार, मोनू कुमार, श्याम कुमार, मंटू कुमार, रोशन कुमार, सुधीर कुमार, पंकज प्रजापति। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए तीसरे टेस्ट मैच को आखिरी क्षणों में ड्रॉ करने की भारत की रणनीति सही थी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।